दोस्तों, जो आज के लिए स्टॉक दिए थे उनमें से एक एक स्टॉक ने काफ़ी अच्छा breakout दिया है, जो कि गोदरेज कंज्यूमर। इसने वॉल्यूम के साथ बिल्कुल सही breakout दिया है और अगर आपने इसमें एंट्री ली होगी तो अच्छा खासा मुनाफा कमाया होगा, क्योंकि मैंने हमेशा बोलता हूँ कि अगर कोई स्टॉक वॉल्यूम के साथ अगर breakout दे तो आप बिल्कुल आंख बंद करके ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी में ट्रेड लीजिए, क्योंकि लोग दुनिया को तो क्या है दो दो चार चार पॉइंट भी नहीं मिलते हैं, वो उसी में उलझे हुए रहते हैं। और आपको तो डेली कम, हर रोज़ कम से कम एक दो स्टॉक तो ऐसे मिल ही रहे हैं कि दस से पंद्रह पॉइंट तो हँसते हँसते मिल ही रहे। इसने आज पैंतीस पैंतीस पॉइंट आपको बिल्कुल हँसते हँसते दिए होंगे, हमेशा ऐसे मिलेंगे। आप बस चैनल के साथ बने रहें। और कल के लिए भी तीन स्टॉक है। और हमेशा एक बात याद रखें, जितने रोज़ नेरो रेंज में चले उनकी ट्रे, टोटल ट्रेडेड क्वांटिटी का एवरेज ज़रूर निकाल के ट्रेड लिया करें लाइव मार्केट में, क्योंकि उसके बिना अगर आप ट्रेड लोगे तो नुकसान होगा, क्योंकि डेरिवेटिव सेगमेंट के द्वारा क्या है कि फेक breakout दे दिया जाता है, तो उसमें क्या है स्टॉक तो हमेशा ऊपर रहेगा, मतलब ऊपर चला जाएगा, लेकिन आप कंफ्यूजन में रहेंगे क्योंकि वो अचानक से वापस गिरा भी सकते और नहीं भी गिराए, वो दोनों कंडीशन रहती है। और मैं होगा तो आज नहीं तो कल मैं सिर्फ स्पेशल वॉल्यूम को कैसे रीड करते हैं इसके लिए एक वीडियो डाल दूंगा, वो एक बार ज़रूर देख लेना। अगर वो आप अच्छे से समझ गए तो ये पक्का है कि फिर आपको शेयर मार्केट में बहुत कम नुकसान होगा। नुकसान तो होगा, ऐसा तो नहीं है कि कभी नुकसान नहीं होता है, पर बहुत न के बराबर होगा। और पहला स्टॉक है आज के लिए, कल के लिए। अब हमारे पास तीन स्टॉक है, जिनमें से एक तो रहेगा ग्लेनमार्क, इसने ना तो breakout दिया ना ब्रेकडाउन दिया है, जो भी है एक दो पॉइंट का फेक ब्रेक ब्रेकडाउन है, तो वो उसको आप रख सकते हैं, आराम से ट्रेड ले सकते हैं वॉल्यूम के साथ। अगर एवरेज वॉल्यूम का ट्रेड हो जाए लाइव मार्केट में तो आप बिल्कुल ट्रेड लीजिए। उसके बाद है बजाज ऑटो, इसका भी है, इसको बजाज ऑटो को छब्बीस से चौबीस, छब्बीस चौबीस के ऊपर बाई करना है, पच्चीस सैंतीस के नीचे सेल करना है। ग्लेनमार्क को तीन सौ चौपन के ऊपर बाई करना है, तीन सौ पैंतालीस तिरयालीस के नीचे ग्लेनमार्क को सेल करना है।
तीसरा है अरबिंदो फार्मा।
तो सात सौ इकतीस से बाई करना है और सात सौ छः के बाद सेल करना है, तो इसका आप ध्यान रखना। अगर मेरे बताए गए स्टॉकों से आपको प्रॉफिट हो रहा है तो चैनल के साथ जुड़िए, सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन और लाइक बटन को ज़रूर प्रेस करना। धन्यवाद।